आएए देखते हैं अपना एक्जाम्पल 13 देख उतर यहाँ पर हम लेप्ट हैंड साइड लेंगे और उसको राइट हैंड साइड के एक्वल प्रूव करने की कोशिश करेंगे कोशिश क्या करेंगे बही कर नहीं है एक्स प्लस वाई ओवर साइड एक्स माइनस वाई उपर प्लस वाली आइडेंटी लगा दीजे नीचे माइनस वाली तो साइड एक्स प्लस वाई की आडेंटी क्या होती भाई साइड एक्स कॉस वाई प्लस नीचे क्या आ जाएगा बिटा sin x cos y minus cos x sin y बदाए कोई दिक्कत अब बिटा क्या करें अब यहाँ पर आके फस जाते हैं बच्चे तो आपको right hand side देखना है right hand side में tan x है मतलब numerator में sin x तो है अगर denominator में cos x आ जाए तब बात बन जाएगी लेगि फिर दिक्कत क्या करेगा cos y तो मैं क्यों ना इसको divide कर दूँ cos x cos y से तो y से वाई वाला कर जाएगा sin x और cos बदाए basically identities ही है जो proof कराई थी वही identity है तो मैं क्या कर रहा हूँ dividing numerator and denominator by क्या बटा cos x cos y ठीक है बई देख लीजे ज़रा sin x cos y को divide कर दिया मैंने किसे cos x cos y से फिर plus है अब numerator लिख रहा हूँ मैं cos x sin y को भी मैंने किसे divide कर दिया cos x cos y से अब आजएगे बटाए denominator में denominator में sin x cos y divided by sin x अच्छा cos x cos y से divide कर रहे है cos x cos y फिर बटा क्या है बीच हूँ है minus है cos x sin y को हमें किस से divide करना है cos x cos y बताई को दिक्कत अब जड़ा देखिए cos y से cos y गियो cos से cos गियो cos से cos गियो और इस बार बिटा क्या हुआ और इस बार बिटा क्या हुआ clear हो भी बात है नहीं अब बिटा क्या आजएगा अब आगे हमार आंसर आजएगा और क्या हुआ देखो sin by cos बिटा क्या होता है 10x बीच में है plus sin by cos क्या होता है बिटा 10y नीचे क्या जाएगा बिटा जड़ा देखिए sin by cos होता है बिटा 10x बीच में माइनस है और आगे क्या जाएगा 10y hands wrote ठीक है तो बस identity इसका पूरा खेले बाकी कुछ hint आपको right hand side को देख कर मिलेंगे और ये चीज़ आपके अंदर आएगे practice करके different different type के questions करके आपको NCRT और exemplar तो करनी ही करनी है और साथ में RD शर्मा की भी practice करनी है please note it down